आज के वीडियो में हम बात करेंगे idol Mumbai university का जो एग्जामिनेशन है वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा academic year, कौन सा academic year? 2022 और 23, मतलब इस साल जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेंगे, चाहे वो फर्स्ट ईयर में लेंगे या सेकेंड ईयर में या थर्ड ईयर में, जिसमें BCom, BA, BSc IT, diploma courses, even masters जो एमकॉम, एमए और एमएससी, जितने भी कोर्सेस हैं, अगर आप इस साल एडमिशन लोगे 2022-23 academic year में, तो उसका एग्जामिनेशन ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो मैक्सिमम सारे स्टूडेंट्स को जो है ये क्वेश्चंस है और ये कंफ्यूजन भी है। और दूसरा ये कंफ्यूजन है कि जो एग्जामिनेशन होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप, मतलब जो अभी हो रहा है एमसीक्यूज टाइप का होगा या फिर जो है थ्योरी टाइप का, जैसे नॉर्मल पेपर्स कंडक्ट कराए जाते हैं, ठीक है, paper pattern रहता है, थ्योरी लॉन्ग आंसर्स जैसे लिखते हैं उस टाइप का। तो इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, सो मेक श्योर आप वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और जब भी आप अपना क्वेश्चन पूछें तो प्रॉपरली अच्छे से जो है एक इजी वे में, ताकि मुझे समझ में आ जाए कि आप क्या पूछना चाहते हैं, so that I can reply you in comment section. Okay, now अभी देखिए एग्जामिनेशन ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, तो आपको ये चीज समझना पड़ेगा कि पहले के जो एग्जामिनेशन है 2020 के 21 academic year के, फिर 2021 और 22 academic year के जो अभी हो रहे थे और जो हो सकता है एक दो अभी वापस से एग्जाम्स होंगे जो नवंबर में या जनवरी में, ठीक है, वो 2021-22 के जो academic year के होंगे वो हो सकता है ऑनलाइन हो। लेकिन ये ऑनलाइन क्यों हो रहा था? इसकी वजह से क्योंकि आपको पता है कि ऐसा इवेंट था, सिचुएशन था जहां पे जो है offline exams conduct करना पॉसिबल नहीं था, इसके लिए वो online exams conduct करा रहे थे डिस्टेंस लर्निंग का मुंबई यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो क्या ये कंटिन्यू होगा? नो, ये कंटिन्यू नहीं होगा। 2022 और 23 academic year, मतलब इस साल जितने भी स्टूडेंट्स इनरोलमेंट करेंगे, एडमिशंस लेंगे, चाहे वो F Y B com, F Y B A, S Y B com, S Y B A, T Y B com, T Y B A, उसके अलावा B S C I T, फिर M com, M A, part one, part two, कोई भी कोर्सेस में अगर आप इस academic year में लोगे 2022-23 में, तो आपका एग्जामिनेशन जो है वो ऑफलाइन कंडक्ट कराया जाएगा। ओके, आप ऐसा अज्यूम करके रखो, इसलिए क्योंकि अभी जो एग्जाम्स कुछ पेंडिंग्स थे, एटी के टी जिनके पेंडिंग्स थे जो academic year 21-22 का, उनका एग्जामिनेशन वो ऑनलाइन हो रहा है या हो रहा था, अभी कुछ सेमेस्टर 4 खत्म हो गया, ठीक है। तो अभी जो एग्जामिनेशन होंगे वो सारे ऑफलाइन होंगे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि क्यों ऑनलाइन कंडक्ट कराया जा रहा था, राइट। तभी वैसा सिचुएशन था, तो अभी ऐसा सिचुएशन नहीं है, अभी के जितने भी एग्जामिनेशन होंगे सारे वो ऑफलाइन ही कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। और इसके ऊपर जो है अभी तक IDOL ने कोई नोटिस नहीं इशू किया, क्योंकि अभी तक एडमिशन ही चालू है 2022-23 का। तो I am sure बहुत जल्दी नोटिस आ जाएगा, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखो, वहां पे मैं अपडेट कर दूंगा। बट 100% श्योर है कि ये एग्जामिनेशन जो आने वाले एग्जामिनेशन है वो सारे एग्जामिनेशन ऑफलाइन कंडक्ट कराए जाएंगे। कौन सा academic year? 2022-23। तो अगर आप क्वेश्चन है आपके माइंड में, अगर आप academic year 2022-23 के हो तो पूछना, ठीक है। अगर आप 21-22 के हो तो उसका एग्जामिनेशन का जो है अभी कुछ पता नहीं है कि ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन। ये किसका मैं बता रहा हूँ, 2022 और 23 academic year का, ठीक है। सो आने वाले जितने भी एग्जामिनेशन होंगे academic year 22-23 के, वो सारे एग्जामिनेशन ऑफलाइन कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। इसके ऊपर जैसे ही नोटिस आ जाएगा मैं अपडेट कर दूंगा। दूसरा ये क्वेश्चन कि सर जो एग्जामिनेशन हो रहे थे ऑनलाइन उसमें तो sir MCQs multiple choice questions आते थे, 50 क्वेश्चंस रहते थे, 20 क्वेश्चंस रहते थे, 30 क्वेश्चंस। तो क्या जो है अभी के जो एग्जामिनेशन अगर ऑफलाइन होंगे तो क्या एमसीक्यूज टाइप होंगे? नो। आपका जैसे मान लीजिए 100 मार्क का पेपर है तो उस 100 मार्क में से हो सकता है 20 मार्क्स का एमसीक्यूज हो, fill, fill in the blanks हो सकता है, मैच the column हो सकता है, फिर उसके बाद जो है ट्रू फॉल्स हो सकता है। बाकी के जो 80 मार्क्स है वो लॉन्ग आंसर्स आपके बुक के फर्स्ट चैप्टर, अगर आप ओपन करोगे बुक के स्टार्टिंग में तो कंटेंट के बाद दो paper pattern आपको दिया रहेगा, ठीक है। या तो बुक्स के पीछे जो है आपको paper pattern दिया रहेगा आपके बुक में, जो अभी के बुक्स जितने भी IDOL के आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपके पास बुक्स नहीं है तो सिंपली आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाओ, वहां पे स्टडी मटेरियल के सेक्शन में जाओ, सेमेस्टर सेक्शन वाले में जाके वहां पे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग कुछ भी आपको डाउट्स है तो सिंपली आपको academic year 2023 का जो मैंने प्लेलिस्ट बनाया है उस प्लेलिस्ट में आपको जाके एक वीडियो मिल जाएगा स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग, वो वीडियो आप जाके वहां पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट रहेगा तो मैं एक नया वीडियो अपडेट कर दूंगा स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है। और तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया कि ऑब्जेक्टिव टाइप का नहीं रहेगा, नॉर्मल जैसे पेपर होता है रेगुलर कॉलेज का वैसे ही डिस्टेंस का भी कराया, कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। सो paper pattern जो है वो आपके बुक में दिया, वही paper pattern फॉलो किया जाएगा सारे सब्जेक्ट्स के लिए, सारे कोर्सेज के लिए, ठीक है। I am sure कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए and don't forget to subscribe the channel if you are IDOL student, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं अपलोड करता हूँ और कुछ जो है लेक्चर्स भी अपलोड कर देता हूँ गाइडेंस एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग, ताकि आपका टाइम, आपका पैसा और आप अच्छे से स्टडी कर सकें, ठीक है। आप प्लेलिस्ट चेक करना मत भूलिए। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।